नमाज रूम की बात करी, क्या ये सेकुलरिज्म है या ये तुष्टिकरण?
कहीं किसी के अकीदे का, आस्था का सम्मान करके अगर कहीं नमाज पढ़ने की अनुमति दे दी जाती है या मंदिर में, मंदिर के बाहर पूजा करने की अनुमति दे दी जाती है, नहीं नहीं।
तो मतलब केंद्र में आपकी सरकार आएगी, संसद में भी नमाज रूम बनेगा?
आप बताइए, कभी माँ दुर्गा की शक्ति कम हो सकती है क्या? कभी Rahul Gandhi बोल सकते हैं कि अल्लाह की शक्ति कम हो गई? नहीं, गर्दन ही नहीं मिलेगा।
ये आपके सामने नमूना खड़ा है और ये अपने आप को क्षत्रिय बताता है।
ये नमूने को मैं बता रहा हूं कि किसानों के लिए मस्जिद खोली गई।
हाँ।
Amish Devgan, मुझे मुझे बोलने दिया जाए, मुझे बोलने दिया जाए यार।
आपको बोलने दिया जा रहा है, आपको बोलने दिया जा रहा है।
तीन तीन लोग, तीन तीन लोग हैं मेरे खिलाफ, मुझे बोलने दिया जाए।
नहीं नहीं, आ, आप
मैंने उनसे सवाल किया, एक सेकंड, एक सेकंड,
ना ना ना, मैं सब पात्रा
जनता
एक सेकंड, एक सेकंड, आप आप माइक लगाइए, आप आप दस सेकंड अपनी बात।
आप
नहीं नहीं, ये क्या तरीका है?
अरे आचार्य जी रुकिए रुकिए, अरे अरे राहुल,
आचार्य जी ऐसे ऐसे।
ये क्या तरीका है?
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं Amish Devgan और आप देख रहे हैं आर-पार की टक्कर। आ, आज हमारे साथ स्टूडियोज में मेहमान भी होंगे और कुछ स्पेशल एक्सपर्ट्स भी होंगे। राजनीति में धर्मनिरपेक्षता यानी सेकुलरिज्म एक अबूझ पहेली है, जो थ्योरी में कुछ और है और प्रैक्टिकल में कुछ और। धर्मनिरपेक्षता का जो मतलब पढ़ाया जाता है उसके मुताबिक हिंदुस्तान में सभी मजहबों को बराबरी का स्थान और सम्मान हासिल है, लेकिन ग्राउंड जीरो पर जाकर अगर पड़ताल करें, इन्वेस्टिगेशन करें तो असलियत कुछ और ही दिखाई देती है। असदुद्दीन ओवैसी ने उत्तर प्रदेश में दो टूक कहा कि योगी आदित्यनाथ की सरकार यानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार अपराधियों के नाम पर मुसलमानों का, मुस्लिमों का एनकाउंटर कर रही है। तो Congress नेता दिग्विजय सिंह बहुत आगे निकल गए। उन्होंने कहा Taliban और RSS की तुलना उन्होंने एक सांस में कर डाली। उन्होंने कहा कि जैसे Taliban महिलाओं के अधिकार कुचलता है, वैसे ही सोच RSS की है, जिस विचारधारा की सरकार इस देश में चल रही है। इससे पहले समाजवादी पार्टी के सांसद हो Shafiqur Rahman Barq, Muslim personal law board के सदस्य सज्जाद नोमानी साहब हो, जमात उलेमा हिंद के अध्यक्ष अरशद मदनी हो, Taliban की शान में कसीदे पढ़ चुके हैं। इसके अलावा कुछ दिन पहले मायावती की रैली में वो नारे भी देश ने सुने जिसमें ब्राह्मणों को रिझाने की भरपूर कोशिश की गई। समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी तो झारखंड की हिसाब से उत्तर प्रदेश विधानसभा में भी नमाज रूम यानी एक नमाज के लिए कमरा बनाना चाहते हैं और उसकी मांग कर रहे हैं। यानी चुनाव आते ही तुष्टिकरण के सूरमा सुपर एक्टिव हो जाते हैं और आज आर-पार की टक्कर में हम इसकी बात करेंगे। दूसरी तरफ Rahul Gandhi जो माता वैष्णो देवी के दरबार में थे, उन्होंने मां को लेकर कोई कुछ ऐसी बातें कही हैं जिस पर भारतीय जनता पार्टी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली और इस पर घोर आपत्ति जताई। आज इस पर भी बात होगी आर-पार की टक्कर में।
जो अपने आप को हिंदू कहते हैं, जो वैष्णो देवी में जाके मत्था टेकते हैं, वो उन्हीं शक्तियों का अपमान करते हैं।
क्या इस प्रकार से कोई जम्मू कश्मीर का निवासी कोई भी क्या मां वैष्णव देवी के संवेदनाओं के साथ खिलवाड़ कर सकता है? कदाचित नहीं।
Rahul Gandhi आजकल जम्मू के दौरे पर हैं। गुरुवार को उन्होंने पैदल चलकर मां वैष्णो देवी के दर्शन किए, लेकिन आज उनके बयानों पर सियासी बवाल खड़ा हो गया है।
नोटबंदी से हिंदुस्तान में मां लक्ष्मी की शक्ति बढ़ी या घटी? जो किसानों के नए कानून आ रहे हैं उन कानूनों से दुर्गा माता की शक्ति बढ़ी या घटी? हिंदुस्तान के हर इंस्टीट्यूशन में, हर कॉलेज में, हर स्कूल में RSS का व्यक्ति बैठाया जाता है तो सरस्वती माता की शक्ति बढ़ती है या घटती है?
कि आज मोदी जी की नीतियों के कारण मां दुर्गा, मां सरस्वती और मां लक्ष्मी की जो शक्तियां हैं वो क्षीण हो गई हैं, वो कम हो गई हैं। मुझे आश्चर्य होता है कि राहुल जी, आपने अपने छोटे राजनीति के कारण, अपने पेटी पॉलिटिक्स जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, पेटी पॉलिटिक्स के कारण आपने भगवती मां को भी नहीं बख्शा। आप हमारे देवी देवताओं को राजनीति में लेकर आ गए।
कल माता जी के मंदिर में मैं गया, मंदिर में तीन सिंबल्स थे। आप गए हो? गए हो ना? आपने देखा है? अंदर जाके आपने देखा, वहां पे तीन सिंबल्स थे।
आप कहते हैं ये जो सिंबल्स हैं वो हमारी मां की पिंडियां हैं, सदियों से सर्वदा वो हमारा मार्गदर्शन करते हैं। उनके लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना ये कहीं ना कहीं भावनाओं को ठेस पहुंचाना है।
उधर Rahul Gandhi के करीबी और Congress के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने Taliban की RSS से तुलना कर दी। दिग्विजय सिंह के इस बयान पर बीजेपी आग बबूला हो गई।
ये लोग बेवकूफ हैं क्या? आप जो है वो RSS जैसे राष्ट्रवादी संगठन को आप जो है वो किसके साथ मिला रहे हैं? इसको तो Congress को जवाब देना चाहिए कि Congress जो है वो इस बात से सहमत है और इस Congress का ये विचार है क्या?
उनके दिमाग में Taliban घुसा हुआ है, कूड़ा घुसा हुआ है, मानसिक रूप से विक्षिप्त है।
सवाल यह है कि चुनाव आते ही जाति और धर्म की बात बढ़ चढ़कर क्यों होने लगती है? क्या तुष्टीकरण के बिना हिंदुस्तान में कोई चुनाव संभव नहीं? आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस आर-पार, धर्म निरपेक्षता के नाम पर।
और आज मेरे साथ चर्चा करने के लिए मेरे साथ चार खास मेहमान हैं। मेरे साथ बीजेपी की ओर से डॉक्टर संबित पात्रा हैं, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ शहजाद पूनावाला है, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक। मेरे साथ इस चर्चा में आचार्य प्रमोद कृष्णम है, Congress पार्टी के नेता हैं, प्रियंका गांधी के एडवाइजर हैं। शादाब चौहान है, शांति की पार्टी के प्रवक्ता यानी पीस पार्टी के प्रवक्ता, उनका भी स्वागत है इस कार्यक्रम के अंदर। मैं सबसे पहले आपसे शुरुआत करता हूं शादाब चौहान, और 50 सेकंड में मैं आपसे जानना चाहता हूं, क्या आपको लगता है कि तुष्टिकरण एक सदाबहार हथियार है जिसको सेकुलरिज्म की आड़ में पढ़ा जाता है? यह बताओ कि बीजेपी की सरकारें कॉम्युनल है, योगी आदित्यनाथ कॉम्युनल है, नरेंद्र मोदी कॉम्युनल है, अमित शाह कॉम्युनल है, जेपी नड्डा कॉम्युनल है, इससे हमारा पुनर्वास हो जाएगा। ओवैसी की पार्टी हो गई, आप हो गए, सपा हो गई, सब एक ही लाइन पर चल रहे हैं।
तुष्टीकरण तो देश की आजादी से लेकर आज तक बहुत ही सदाबहार हथियार रहा है। यही तुष्टीकरण था जिसने मुसलमानों और ईसाइयों को आर्टिकल 341 जैसा कलंक संविधान में दिया, जो आर्टिकल 14 का वायलेशन करता है। यही सदाबहार हथियार है जो आतंकवाद के आरोपियों को टिकट दिलाता है। यही सदाबहार हथियार है जहां गुजरात के दंगे के आरोपी बहुत बड़ी चीजें पा जाते हैं, जो लोग तड़ी पार होते हैं वो कहीं और पहुंच जाते हैं। यही सदाबहार हथियार है मॉब लिंचिंग करने वाले लोगों को महिमा मंडन किया जाता है। यही सदाबहार हथियार है कि जब रेप पीड़िता उसके खिलाफ रैली निकाली जाती है कश्मीर में। यही
और यही सदाबहार हथियार है कि Taliban जैसे क्रूर शासन को भी आप स्वागत योग्य मानते हैं। संबित पात्रा का मैं रुख करता हूं। संबित पात्रा, दिग्विजय सिंह ने बहुत कुछ बोला, Taliban, उन्होंने बोला कि Taliban जो करता है वही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ करता है, जो भारतीय वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो भारतीय जनता पार्टी की जर्नी जर्नी है, उसी विचारधारा से आपकी सरकार चल रही है। क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, मुझे तो कभी कभी शक होता है कि दिग्विजय सिंह जी को कहीं आईएसआई ने तो अपॉइंट नहीं किया है यहाँ स्पोक्स पर्सन के रूप में। सच में इसको अन्यथा मत लीजिएगा। जब भी पाकिस्तान के ऊपर खुलासा होने लगता है, बचाने के लिए दिग्विजय जी आ जाते हैं। आप बताइए, जब 26/11 हुआ था और पूरी की तरह से पूरा विश्व देख लिया था कि पाकिस्तान ही 26/11 के लिए जिम्मेदार है, तो अचानक दिग्विजय सिंह जी आ गए किताब लेके कि 26/11 RSS की साजिश, पाकिस्तान को क्लीन चिट दे दिया। और आज आप देखिए Taliban का कंपैरिजन RSS और भारतीय जनता पार्टी के साथ कर रहे हैं, क्लीन चिट किसको दे रहे हैं?
ऐस, ऐसा लगता है कि ये एक सेकुलरिज्म की नई परिभाषा है। जम्मू में Rahul Gandhi जय माता दी कर रहे हैं और दिग्विजय सिंह सेकुलरिज्म के नाम पर Taliban और संघ को समकक्ष खड़ा कर रहे हैं।
देखिए, जहां तक जय माता दी का सवाल है, ये Rahul Gandhi जी जय माता दी नहीं कर रहे थे। आप पूरा वीडियो निकालिए, जहां भी Rahul Gandhi चल रहे थे Congress के फ्लैग के साथ चल रहे थे और वहां पर Rahul Gandhi जिंदाबाद, Congress जिंदाबाद, ये तेरह किलोमीटर तक चल रहा था जब वो मां के दर्शन करने जा रहे थे। दूसरी बात, आज आपने सुना है Rahul Gandhi जी ने किस प्रकार का बयान दिया है? Rahul Gandhi जी ने कहा, हम तो पिंडियां कहते हैं, मां की पिंडियां, मां हमारी मार्गदर्शक है। और Rahul Gandhi जी कहते हैं जो सिंबल है।
ठीक है, वो इटली में ज्यादा समझते होंगे, मगर पिंडियां, पिंडियां नहीं बोल सकते हैं वो कि ये माँ की पिंडियां हैं। वो कहती है जो सिंबल है, दुर्गा की शक्ति कम हो गई मोदी जी के आने के बाद, माँ सरस्वती की शक्ति कम हो गई, लक्ष्मी जी की शक्ति कम हो गई। आप बताइए, कभी माँ दुर्गा की शक्ति कम हो सकती है क्या? कभी Rahul Gandhi बोल सकते हैं कि अल्लाह की शक्ति कम हो गई? नहीं, गर्दन ही नहीं मिलेगा। ऐसे बोल के दिखाओ जरा, दुर्गा की शक्ति कम हो गई।
ठीक,
और बोलते हैं ये जो हाथ है ये वाहिगुरु जी का हाथ है, ये शिव जी का हाथ है। कमाल की बात है, सिख संप्रदाय के साथ, हिंदू भावनाओं के साथ इस प्रकार का खिलवाड़। यहां आचार्य जी खड़े हैं, आप पूछिए, आचार्य जी तो बहुत ज्ञानी और विद्वान पुरुष हैं, क्या ये जो हाथ है Congress का ये वाहिगुरु जी का हाथ है? आचार्य जी ये किसका हाथ है?
आचार्य जी का जब टर्न आएगा आचार्य जी जवाब देंगे। आचार्य प्रमोद कृष्णम, एक
ये तो बोल रहे हैं मन ही मन में कि टर्न ना आए मेरा, भगवान करे टर्न ही ना आए।
नहीं, ऐसा नहीं है, आचार्य जी भी बोलना चाहते हैं, इसमें कोई दोहराई नहीं है। और मेरे साथ यहाँ पर कई एक्सपर्ट्स भी बैठे हैं, वो भी बोलना चाहते हैं, अपनी अपनी बात को रखना चाहते हैं। लेकिन आचार्य जी, Taliban के फेर में दिग्विजय सिंह क्यों फंस जाते हैं? सेकुलरिज्म, अगर मैं सेकुलरिज्म का इतिहास को देखूं तो 1986 से शुरू करता हूं, जब शाहबानो पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने पलट दिया था। 2006 में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा था कि मुसलमानों का पहला हक है किसी भी आ, संस्थान पर। उसके बाद अगर हम आए तो अब ये दिग्विजय सिंह इस तरह का बयान करें, Taliban क्या RSS Taliban के समकक्ष है? बताइए आप मुझे। किस सरसंघ चालक को आपने देखा रॉकेट लॉन्चर लेते हुए, चलाते हुए?
अमित Amish Devgan जी, पहली बात तो ये है कि ये जो आप सेकुलरिज्म की बात कर रहे हैं, तो सेकुलर शब्द से अगर भाजपा को इतनी नफरत है तो संविधान से सेकुलर शब्द हटा दे, क्योंकि इन्होंने बहुत से कानून हटाए हैं, उस शब्द को हटा दे। दूसरी बात, जहाँ तक सवाल है Taliban का और दिग्विजय सिंह जी के बयान का, तो मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ कि Taliban पर जो रुख भारत सरकार ने अभी तक रखा है, मुझे तो पता नहीं क्या रखा है, आपको पता होगा, लेकिन अगर Taliban एक आतंकवादी संगठन है तो संबित पात्रा जी जिम्मेदार प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता हैं, सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता हैं। लेकिन मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि भारत सरकार अभी तक ये स्पष्ट क्यों नहीं कर रही है कि वो Taliban के साथ है या नहीं है। जहां तक सवाल है दिग्विजय सिंह जी के बयान का, तो मैं Taliban और RSS की तुलना नहीं करना चाहता।
पक्का उन्होंने तो यही करी,
क्यों? मैं मैं नहीं करना चाहता। क्यों?
तो उन्होंने गलत कहा?
क्यों? नहीं नहीं, ये दिग्विजय सिंह जी बताएंगे, लेकिन मैं इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि RSS हमारे देश का संगठन है। मैं हिंदुस्तान के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को विदेश के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से तुलना उसकी नहीं करना।
आचार्य जी, दिल की गहराइयों से मेरा एक आपसे सवाल है, ये आप लोगों की प्लानिंग है कि दिग्विजय सिंह RSS और Taliban को एक साथ दिखाएंगे, Rahul Gandhi वहां पर जय माता दी करेंगे और बोलेंगे माता की शक्तियां कम हो रही हैं, मतलब ये क्या, ये एक स्ट्रैटेजी है या ये गलती से हो जाता है?
ये सब कुछ।
देखिए Amish Devgan जी, जो भक्ति है ये भाव का विषय है, श्रद्धा का विषय है, आस्था का विषय है, समर्पण का विषय है और सेवा का विषय है।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
Rahul Gandhi का दिल साफ है और हमारे यहाँ तुलसीकृत रामायण में लिखा है, रामचरितमानस में लिखा है, तुलसीदास जी ने लिखा है कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। जिसका हृदय निर्मल होता है उसकी भक्ति को मैं स्वीकार करता हूं। भारतीय जनता पार्टी और Rahul Gandhi जी में अंतर क्या है? जब Rahul Gandhi जी माता वैष्णो देवी के यहाँ जाते हैं तो जय माता दी नारा लगता चला जाता है, जय जयकार होती है, उस पर ये कुछ नहीं बोलते। लेकिन Rahul Gandhi अगर ये कह रहे हैं कि माता की शक्ति कम हो गई है तो वो शब्दों पे मत जाइए, उनके भाव पर जाइए। ये उनके शब्दों पे उनको पकड़ना चाहते हैं, जबकि सच बात यह है Rahul Gandhi एक ऐसे महापुरुष हैं जिनका हृदय निर्मल है और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का हृदय कपट से भरा हुआ है।
जी ठीक है, महापुरुष है Rahul Gandhi. ठीक है ठीक है, मैं संबित आपको मौका दूंगा, पहले शहजाद, नहीं शहजाद पहले बोल ले।
My God, दस सेकंड तो लेना पड़ेगा। आप ये Rahul Gandhi पुरुष नहीं महापुरुष है, आप तो बोलना पड़ेगा ना।
ठीक है, आप चालीस सेकंड बोल लीजिए, फिर शहजाद जी। जी
ये तो हमारी गलती थी, अभी तक हम Rahul Gandhi को पुरुष सोच रहे थे, आज मालूम पड़ा वो पुरुष ही नहीं महापुरुष हैं। बताइए, निर्मल हृदय, कोमल हृदय, भक्ति से ओतप्रोत, श्रद्धा भाव, सेवा भाव। आज से तो उनको आप ऐसे मत बुलाइए Rahul Gandhi, बाबा Rahul Gandhi बुलाइए। बाबा ऐसे ही हम उनको बाबा बुलाई बुलाते भी थे, बाबा हैं वो, आज मालूम पड़ा। ये, ये हम उनके शब्दों पे ना जाएं, उनके भाव पे जाएं। मतलब हम यहाँ पर बैठ के सुबह से शाम तक Rahul Gandhi पर रिसर्च करते रहे कि उनके हृदय में कितनी भक्ति है, कितनी संपूर्ण संपूर्णता है, कितनी सेवा है, वो थर्मोमीटर रख डाल के देखे। फिर हम बोले नहीं आप बताइए, अगर ये कह देते, इन्होंने कहा कि दुर्गा जी की शक्तियां कम हो गई हैं, अगर ये कह देते अल्लाह की और जीसस की शक्तियां कम हो गई होती तो अभी थर्मोमीटर डाल के देखते दूसरे लोग, कोई थर्मोमीटर डाल के देखता नहीं, ये कम हो जाता थोड़ा सा। तो आप बताइए ये स्थिति या ये सारा खिलवाड़ हिंदुओं के भावनाओं के साथ क्यों होता है? आचार्य जी बहुत तकलीफ में उत्तर दे रहे हैं क्योंकि ये भले इंसान है, ये भक्ति भाव में लीन है, और ये अभी गणपति बप्पा जी से मांग क्या है, भगवान मुझे बख्श दो, डिबेट में तो जा रहा हूं, तुम्हें मैं बचा नहीं पाऊंगा। Rahul Gandhi सौ टन का पत्थर रख के आचार्य जी इसे बोल रहे हैं कि निर्मल हृदय हैं, ये पुरुष नहीं महापुरुष है, ये जानते नहीं है Rahul Gandhi क्या है, इन्हीं के आंखों के सामने डूबेगी।
ठीक है ठीक है आचार्य जी,
अरे तो छोड़िए, हम लोग क्या बोल रहे हैं, शरद पवार जी ने बोली क्या बोला है आज कि ये वो पुराने जमींदार की तरफ है, सब कुछ खत्म हो गया है, खाली बड़ी बड़ी खोखली हवेलियां रह गई है, खंडहर खंडहर रह गया है। अरे जमींदार तो छोड़िए जमींदार, मैं तो बोलता हूं जमीन नहीं रही है, खाली दरी रह गई है, Congress की दरी रह गई है खाली।
ठीक है, मैं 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 शहजाद जी जी शहजाद पूनावाला, मैं आचार्य जी आपको बताऊंगा शहजाद पूनावाला बोल लें। शहजाद जी, सेकुलरिज्म को लेकर भारत के अंदर बहुत कुछ होता है। सेकुलरिज्म के नाम पर इस देश में सरकारें बनी है, इस देश में सरकारें बिगड़ी हैं। मुझे अभी भी ध्यान में आता है अटल बिहारी वाजपेयी का वो भाषण जिसमें बोला कि सेकुलरिज्म के नाम पर मेरी सरकार को गिरा दिया गया। वो उत्तर प्रदेश के किसी स्थान पर भाषण दे रहे थे, मुझे भली भांति याद है। उन्होंने बोला सेकुलरिज्म के नाम पर हमारी सरकार को गिरा दिया गया कि हम कॉम्युनल हैं। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी अच्छा है, इस देश के अंदर सरकारें बनी और बिगड़ गई सेकुलरिज्म के नाम पर। लेकिन क्या 2014 के बाद यह शब्द भारतीय राजनीति में एक डिपार्टमेंट है पुरातत्व विभाग, वहाँ सम्मिलित करने के लायक हो गया है।
देखिए, सेकुलरिज्म की परिभाषा क्या बन चुकी है वोट बैंक के चक्कर में। करेंगे Taliban का गुणगान, हिंदुओं को देंगे गाली, करेंगे उनका अपमान, जाएंगे भड़काऊ भाईजान, यूपी के लिए करेंगे कारस्तान, और फिर हिंदू मुसलमान करके वहां पर वोट बैंक की दुकान ये चलाएंगे। तो ये सेकुलरिज्म की परिभाषा बन चुकी है। अब मैं पूछना चाहता हूं, RSS की तुलना, एक Taliban जो बच्चियों का बलात्कार करता है, बच्चियों को स्कूल नहीं जाने देता, और दूसरा RSS जहां पर 12,000 स्कूल उन्होंने खोले हैं जिसमें 32 लाख हिंदू मुसलमान बच्चे पढ़ते हैं और टॉप करते हैं, तो दोनों की तुलना की जा सकती है? मैं पूरा जवाब देने दीजिए आचार्य जी। दूसरी बात, RSS की तुलना इन्होंने कहा कि देखिए मैं किसी भी संगठन के साथ, भारत के संगठन के साथ नहीं करना चाहता, पर Rahul Gandhi ने RSS की तुलना मुस्लिम ब्रदरहुड के साथ भी की। सवाल ये भी पूछा जाना चाहिए अमीश जी कि मुझे एक बात बताइए कि सेकुलरिज्म की परिभाषा क्या है, या
क्या आपको लगता है सेकुलरिज्म नहीं होना चाहिए देश के अंदर?
विकृत सेकुलरिज्म क्या है वो समझिए। विकृत सेकुलरिज्म याकूब हालात का मारा, अफजल हम शर्मिंदा है। सही सेकुलरिज्म ये होता अगर ओवैसी और ये कंपनी जाते वीर अब्दुल हामिद के घर, जाते उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के घर, जाते लेफ्टिनेंट जनरल उस्मान के घर, पर उनके लिए वो मुसलमान आइकॉन नहीं है। उनके लिए आइकॉन कौन है? याकूब मेमन, अफजल गुरु। और ये विकृत सेकुलरिज्म जो है इसी ने देश का बेड़ा गर्क किया है, और इसीलिए शांतिदूत पार्टी भी Taliban को सलाम करती है।
ठीक है जी।
कभी वीर अब्दुल हामिद के घर गए होंगे तो उनको पूछेगा इनकी पार्टी नहीं गई होगी।
ऐसा क्यों होता है कि अपराधियों में भी मुसलमान ढूंढे जा रहे हैं कि देखिए सैंतीस परसेंट मुसलमान इसमें मुसलमान लड़के थे, क्या बाकी जो सैंतीस परसेंट के अलावा थे उनका कोई धर्म नहीं था क्या? अपराध का धर्म होना चाहिए?
अपराध का धर्म नहीं होना चाहिए, लेकिन जब अपराधियों को भी आप धर्म के नाम पर चुनेंगे, सीए प्रोटेस्टर्स 22 लोगों को गोली मारी गई थी और किसी को भी गोली सीने के नीचे नहीं लगी थी, सबको हेड इंजरी थी। मतलब मारने के मकसद से, मुसलमानों को मारने के मकसद से, डराने के मकसद से सीए प्रोटेस्ट में गोली चलाई गई। और इसीलिए हमने कहा था कि हम उनको शहीद संविधान सेनानी मानते हैं, वो संवैधानिक संघर्ष कर रहे थे। लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि सेकुलरिज्म ये हो गया है, अगर सेकुलरिज्म का सम, अगर हमें सर्टिफिकेट चाहिए तो Congress के पास जाना पड़ेगा, नेशनलिज्म का चाहिए तो संबित जी के जाना पड़ेगा, लेकिन हम दोनों के सर्टिफिकेट को रिजेक्ट करते हैं।
पीएफआई, पीएफआई शहीद, पीएफआई के लोग शहीद है। नहीं नहीं, पीएफआई, पीएफआई, पीएफआई के बारे में आपकी क्या राय है? नहीं नहीं, Taliban, Taliban को तो सर्टिफिकेट दे दिया आपने
हमें जो सर्टिफिकेट चाहिए था वो हम उन्नीस में जिन्ना की आइडियोलॉजी को रिजेक्ट देकर करके दे चुके हैं।
शादाब, Taliban को तो दे दिया आपने।
नहीं,
मुझे एक बात बताइए, पीएफआई को आप आतंकी मानते हैं नहीं मानते हैं? Taliban का तो वैसे इस्तकबाल कर दिया।
सुप्रीम कोर्ट नहीं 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 नहीं, भारत सरकार आतंकवादी मानती है नहीं, भारत सरकार आतंकवादी मानती है, बताइए।
मुझे तो शक हो रहा है कि आज आप यहाँ पे कैसे आ गए, काबुल जाते हैं आप। पर बहरहाल आप मुझे बताइए, Taliban को छोड़िए, पी पीएफआई को बिल्कुल मानती है,
संबित जी खड़े बोल दीजिए।
बोलूंगा, बोलूंगा।
पीएफआई बिल्कुल मानती है, पीएफआई बिल्कुल पीएफआई आपके हिसाब से नहीं है, सिमी का अवतार नहीं है,
सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट ने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कहा, यूएपीए लिस्ट में है वो, इंडिया की, इंडिया की यूएपीए लिस्ट में
जी जी,
बिल्कुल है, बिल्कुल उनके ऊपर
है, कहां है?
एक सेकंड, ये
नहीं नहीं, कहां पाबंदी है,
पाबंदी लगाई है उत्तर प्रदेश की सरकार का ऑर्डर पढ़
सैयद साहब हैं यहां पर
कहां पाबंदी है बताइए?
लीजिए, उनके
हमारे एक्सपर्ट, वो कुछ कहना चाहते हैं।
उत्तर प्रदेश
ऊपर
सैयद साहब।
में पीएफआई के मेंबर आज भी घूम रहे हैं, उत्तर
प्रतिबंध है।
जी जी।
प्रदेश में आज भी घूम रहे हैं।
खामोश करवाइए पहले।
नहीं नहीं, आप, आप एक एक आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, सेकुलरिज्म की जिम्मेदारी जो लोग डाल रहे हैं, ख़ास तौर से सेकुलरिज्म की जिम्मेदारी सिर्फ क्या मुसलमानों की है? हमेशा मुसलमानों ने तो अपना लीडर हिंदुस्तान के पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू को अपना लीडर माना, उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री से लेकर के,
पर अब ओवैसी तो कह रहे हैं कि अब मुसलमानों को अपना हक चाहिए, सीएम, डी, सीएम और पीएम चाहिए, डिप्टी सीएम चाहिए।
तो इसमें गलत क्या क्या नहीं होना चाहिए? क्या नहीं होना चाहिए?
आपसे मैं पूछ रहा हूं, क्या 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 धर्म, क्या धर्म पे ना, क्या धर्म के, क्या धर्म के नाम पर सीएम और पीएम हो, होने चाहिए?
यही मैं सवाल कर रहा हूँ लोगों से।
क्या आपको लगता है ऐसा? अगर ऐसे ही डिमांड होगी तो फिर बाकी बा...
नहीं इनसे नहीं इनसे पूछे अतीक अहमद को बनाएंगे क्या?
नहीं, सीएम वो जनता तय करती है कौन सीएम बनेगा, कौन जो है डिप्टी सीएम बनेगा।
अतीक अहमद को बना देंगे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री? नहीं, अतीक अहमद आपके आपके हिसाब से शोषित मुसलमान अतीक अहमद है।
नहीं, मेरा कहने का मकसद नहीं नहीं
आप आपके ओवैसी साहब कभी वीर अब्दुल हामिद के
जी जी जी
जय मे, मे,
घर क्यों नहीं गए?
शहजाद ये बोल ले,
मेरा कहने का मकसद मेरा कहने का मकसद ये है कि सेकुलरिज्म की जिम्मेदारी हमेशा मुसलमानों ने निभाई है शहजाद भाई।
ठीक है, लेकिन
उसके बाद हमेशा अपना लीडर ममता बनर्जी से लेकर के अखिलेश यादव से लेकर के, उसके बाद शहजाद भाई, उसके बाद हमेशा मुकम्मल होने दीजिए मेरे भाई,
ये शाहबानू से लेकर शायरा बानू तक मुसलमान जो है निभा रहे थे ना अमीश जी, शाहबानू से शायरा बानू तक ये सेकुलरिज्म का धर्म निभा रहे थे।
एक, एक इनकी मुकम्मल हो जाए बात, let him complete for 30 second.
मुकम्मल होने मुकम्मल बात हो जाने दीजिए तभी। हमेशा मुसलमानों ने अपना लीडर जो आज सत्ता के अंदर अलग पार्टियों से आते हैं, हमेशा मेजोरिटेरियन पॉलिटिक्स को ही लोगों को चुना है, कभी अपना रहनुमा नहीं चुना, और हमेशा सत्ता उन लोग के हाथ में दी है जो अलग लोगों से आते हैं।
Sambit will answer. जी जी संबित, संबित मुझे एक ध्यान में आती है क्योंकि सेकुलरिज्म की बात हो रही है।
मैं भाई के प्रश्न का जवाब
गुजरात के डिप्टी सीएम नितिन पटेल ने बोला कि भारत में संविधान सेकुलरिज्म तभी तक है जब तक यहां पर हिंदू मेजोरिटी में है। इसको लेकर Congress से लेकर ओवैसी साहब ने बड़ी आपत्ति जताई थी। इनका सवाल भी उससे मिलता जुलता है। आंसर इट.
मैं भाई का भी जवाब देता हूं। हजारों वर्ष से इस देश ने हमेशा सबको एक माना है। चिरामल मॉस्क जो पहली मस्जिद पूरे में मानता हूं इस पूरे क्षेत्र में बना, वो एक हिंदू राजा ने केरल में अपने जमीन पर बनाया। नंबर एक, आपने कहा कि सारा ठेका सेकुलरिज्म का क्या, मैं हिंदू मुसलमान नहीं करना चाहता, मगर मैं इतना जानता हूं कि जितना इफ्तारी पार्टी हिंदुओं ने दी है, आपसे पूछता हूं एक दिन आप अपने मस्जिद में दिवाली की जरा मिलन तो रखवाइए, होली मिलन तो रखवाइए, दुर्गा जी की पूजा तो करवाइए, फिर आप हमसे सवाल पूछिएगा। नंबर दो, आपने कहा कि क्या आप इफ्तारी किया आपने? नहीं, मैंने कभी इफ्तारी की नहीं और जीवन भर मरते दम तक मैं इफ्तारी नहीं करूंगा, क्योंकि मेरा मानना है एक अच्छा हिंदू या एक अच्छा मुसलमान, अगर अच्छा मुसलमान अच्छा मुसलमान बन जाए तो बहुत अच्छी बात है, अच्छा हिंदू अच्छा हिंदू बना रहे, संविधान को माने तो वो अच्छी बात है। मुझे दिखावा करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तीसरी बात, आपने एक सवाल पूछा अभी कि कितनी टिकट उत्तर प्रदेश में या कहीं भी कितनी टिकट मुसलमानों को दी गई।
जी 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 उत्तर प्रदेश के चुनाव में, जी जी जी
हम विनेबिलिटी के आधार पर टिकट देते हैं, ना तो हम अतीक अहमद को टिकट देते हैं और ना ही मुख्तार अंसारी को टिकट देते हैं। कान खोल के आप लोग सुन लीजिए, मुख्तार अंसारी अतीक अहमद जैसे गैंगस्टरों को उत्तर प्रदेश से मुक्ति दिलवाएँगे। उत्तर प्रदेश के लोगों ने बहुत सह लिया ये गैंगवार, उनकी बेटियाँ सड़क पे सुरक्षित नहीं थी, आज उनकी बेटियों को सुरक्षा दिलाया गया है।
लेकिन कुलदीप सिंह सेंगर को दे देंगे टिकट, कुलदीप सिंह सेंगर को मिल जाएगा और
आ, आ, नहीं अमीश जी
आपको तो हर हिंदू बेकार लगता है, खैर छोड़ दीजिए।
तमाम लोगों को मिल जाएगा टिकट, उन लोगों को नहीं।
आचार्य जी।
देखिए, संबित पात्रा जी ने कहा कि साहब मैं रोजा इफ्तारी नहीं कराऊंगा ना करूंगा, जो भी कहा इन्होंने, आपने सुना पब्लिक डोमेन में। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अच्छा हिंदू कौन है, हिंदुत्व क्या है, उसे जरा जान लीजिएगा संबित पात्रा जी और शहजाद पूनावाला साहब आप भी जान लीजिएगा। क्षमा का नाम हिंदुत्व है, दया का नाम हिंदुत्व है, करुणा का नाम हिंदुत्व है, त्याग तपस्या बलिदान का नाम हिंदुत्व है, प्रेम करुणा और सद्भावना का नाम हिंदुत्व है। अखलाक को और पहलू खान को अकेले निहत्ते किसी मुसलमान को पीट पीट के मार डालने का नाम हिंदुत्व नहीं है। हमारे यहाँ इसीलिए भगवान को करुणा निधान कहा गया है, भगवान को दया का सागर कहा गया है। हमारे उपनिषद में कहा गया क्षमा वीरस्य भूषणम, यानी कि वीरों की शोभा है, शूरवीरों की शोभा क्या है? क्षमा। इसीलिए, और माफ करना, सेकुलरिज्म क्या है? सेकुलरिज्म का मतलब ये नहीं है कि एक हिंदू कहीं मस्जिद में जाए और वहां नमाज पढ़ ले तो वो अच्छा सेकुलर आदमी हो गया, एक मुसलमान मंदिर में जाए और पूजा करे वो अच्छा मुसलमान हो गया, वो सेकुलर हो गया। नहीं, सेकुलरिज्म का मतलब है कि आप अपने धर्म पर कायम रहिए, अपनी आस्था पर कायम रहिए, अपनी श्रद्धा पर कायम रहिए, लेकिन दूसरे के अकीदे का एहतराम कीजिएगा, दूसरे के अकीदे का एहतराम कीजिएगा।
सर, पर पॉलिटिकल सेकुलरिज्म का मतलब ये नहीं, आचार्य जी मैं माफी के साथ कहता हूं, ये पॉलिटिकल सेकुलरिज्म का मतलब ये नहीं होता।
Amish Devgan, Amish Devgan, Amish Devgan, मुझे मुझे बोलने दिया जाए, मुझे बोलने
पाँच सेकंड
आपको बोलने दिया जा रहा है,
दिया जाए यार।
इसके बाद
आपको बोलने दिया जा रहा है।
तीन तीन लोग, तीन तीन लोग हैं मेरे खिलाफ, मुझे
इसके बाद नहीं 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 कोई
नहीं नहीं, नहीं आ,
बोलने दिया
आचार्य
आप नमाज भी पढ़
जाए।
जी आप
नहीं नहीं, मैं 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 बता रहा हूं, तीन
सकते हैं आचार्य जी, नहीं आचार्य जी को नमाज पढ़ने दिया जाए।
खून खिलाफ
तीन लोग हैं मेरे खिलाफ।
नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, आप नमाज भी पढ़िए,
मेरी आवाज को कम मत करिए Amish Devgan,
नहीं,
मैं तो नहीं
मुझे
सबकी आवाज आ रही है।
प्लीज आचार्य जी को नमाज पढ़ने दिया जाए, उनके हितों की रक्षा हो।
बोलने दिया जाए। ये तीनों लोग हमला कर रहे हैं मुझ पे, मुझ पे तीनों लोग हमला कर रहे हैं।
मैं ये आपसे नहीं, मैं आप आचार्य जी नमाज पढ़े, आप नमाज अदा
मेरे मेरी मेरी बात को पूरा
अच्छा, आप
करें, हम शांत
होने दो,
अपनी बात को पूरा करिए।
बैठेंगे,
अच्छा
मेरी बात को पूरा
हम
अच्छा अच्छा अच्छा
होने दो।
सब वहां चले जाएंगे।
अच्छा अच्छा आचार्य जी को अपनी बात को आप पूरा करने का
इनको
नहीं प्लीज हम लोग वहां
पूरा अधिकार है।
बोलने दीजिए, उसके बाद
बैठते हैं,
मैं डबल मैं
मैं बोलूँगा।
आचार्य जी नमाज पढ़े, कोई आपत्ति नहीं है हमें,
डबल माइक दे देता हूं। बोलिए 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 अपनी बात।
नहीं, सवाल डबल डबल माइक का नहीं है, इन्हें चुप
आचार्य जी को नमाज पढ़ने देना चाहिए।
आप बोलिए ना ना चुप ही है, बोलिए बोलिए।
करिएगा। ये इंटॉलरेंस है,
हम तो चुप हैं।
नहीं नहीं नहीं,
हाँ
ये गलत है।
आप नमाज भी पढ़े आचार्य जी।
मेरे मैंने सबकी बात सुनी, सबके हमले मेरी तरफ, मेरी बात को पूरा होने दी जाए। मैंने कहा कि धर्म क्या है? हमारा धर्म उद्घोष करता है वसुधैव कुटुंबकम, हमारा धर्म उद्घोष करता है विश्व बंधुत्व। हमारा धर्म इतना छोटा हो सकता है?
तो ये दिग्विजय सिंह वासुदेव कुटुंबकम ने बाहर थे जिसमें वो Taliban और RSS को कंपेयर कर रहे हैं, बताइए ना।
हमारा Amish Devgan, Amish Devgan सनातन धर्म,
जब हिंदू Taliban शशि थरूर कह रहे थे, ये कौन सा वासुदेव कुटुंबकम था, बताइए।
Amish Devgan सनातन धर्म विराटता का नाम है, विशालता का नाम है।
अमीश अमीश पाँच सेकंड, सिर्फ पाँच सेकंड,
सनातन धर्म की खूबी यह है कि वो फैनेटिज्म नहीं सिखाता है, और सनातन धर्म सिखाता है कि दूसरे के अकीदे का, आस्था का सम्मान करो, एहतराम करो।
पाँच सेकंड, पाँच
ये सेकुलरिज्म है,
चलिए
पाँच
ये धर्म निरपेक्षता है। ये धर्म निरपेक्षता नहीं है और ये हिंदुत्व नहीं है। माफ करना, जहां तक एक सवाल दस सेकंड और दीजिएगा।
और लीजिए,
जहां तक बात है, इन्होंने अभी कहा कि हमारी तो मिट्टी में सेकुलरिज्म है। आप कंट्राडिक्टरी स्टेटमेंट देने संबित पात्रा, एक तरफ आप हिंदुस्तान के मुसलमानों को Taliban से जोड़ रहे हैं, मोहन भागवत जी कहते हैं हमारा डीएनए एक है, मोहन भागवत जी कहते हैं हमारा डीएनए एक है।
किसने जोड़ा भैया? आप तो Taliban को अच्छा मान रहे हैं।
अगर हमारा डीएनए एक है फिर हम एक परिवार के हिस्सा हैं, अगर एक परिवार के हिस्सा हैं तो तुम हिंदुस्तान के मुसलमानों को Taliban से जोड़ने की हिमाकत कैसे कर रहे हो?
ठीक, किसी ने हिंदुस्तान के मुसलमानों को Taliban से नहीं जोड़ा है, या आप ही के नेताओं ने इस प्रकार का अनर्गल बयान दिया है।
ठीक है, सब जवाब।
दूसरी बात है, आपने कहा हिंदुइज्म मतलब क्षमा, हिंदुइज्म मतलब मार खा जाना, हिंदुइज्म हिंदुइज्म मतलब सहते, तो वही सब कह रहे थे, बड़े बड़े भाषा में कह रहे थे।
मैंने नहीं कहा मार खा जाना, मैंने कहा क्षमा, करुणा, दया, त्याग, तपस्या, बलिदान, प्रेम, सद्भावना।
करुणा, क्षमा, ठीक है, ठीक है, बस बस आचार्य जी प्लीज, ये सब कुछ हिंदुइज्म है। तो ये हमारे भगवान राम, भगवान कृष्ण एक हाथ में शस्त्र एक हाथ में शास्त्र क्यों धारण किए हुए थे? सबको तो क्षमा ही कर देते, जाओ जाओ तुम भी ठीक। ये तो भगवती देवी जो है वो तो महिषासुर का मारती ही नहीं, बोलती जाओ रे महिषासुर जाओ, तुम एंजॉय करो, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगी, तुम्हें क्षमा कर दूंगी। ये रावण को तो राम जी वध ही नहीं करते, बोलते रावण तुमने जो बदमाशी की छोड़ दो, ये तो कंस मामा की बद, का वध ही नहीं करते कृष्ण जी, और जिस प्रकार से महाभारत का युद्ध हुआ वो होता ही नहीं। देखिए अपने हितों की रक्षा करनी आनी चाहिए, मैं बिल्कुल चिल्ला के नहीं बोलूँगा। हिंदुइज्म का अर्थ है सबको सबको लेकर चलना, वसुधैव कुटुंबकम, किंतु मानवता के हितों की रक्षा करना। कसाब को फांसी पे लटकाना, याकूब मेमन को फांसी पे लटकाना, अफजल गुरु को फांसी पे लटकाना, ये तो वो लोग हैं।
दस सेकंड जरूर दीजिएगा अमीश, मुझे दस सेकंड
ये तो
अमीश जी,
दीजिएगा।
मैंने अफजल गुरु का नाम कहा, ये सब इतने परेशान क्यों हो गए?
जी जी।
मैंने याकूब मेमन का नाम कहा, ये सब इतने परेशान क्यों परेशान? आप समझ गए ना, याकूब मेमन, अफजल गुरु, कसाब, इनका अपना इतना अपना है, इतना अपना है कि मैंने तीन आतंकवाद नहीं हुआ है अभी तो पूरा एक्सपोज करेंगे, पूरा एक्सपोज करेंगे।
हो गया, करिए। सुनने की जवाब भी सुनना,
मैं तो आप, आच, आचार्य जी,
ठीक है, सब सब बीस सेकंड में
पूरा
मैं तो
कंप्लीट करिए।
कंप्लीट करें।
आज आपसे निवेदन करता हूं, मंच पे
जी।
अमीश जी, अमीश जी पांच
आज आप नमाज भी पढ़िए, नमाज भी
Amish Devgan,
मैं दूंगा आपको मौका दूंगा,
पढ़िए और पूरा सेकुलर
मुझे भी पांच
मौका दे रहा हूं
हो जाइए।
Amish Devgan,
सेकंड दे दीजिए।
मैं आ रहा हूं, आपके पास भी आ रहा हूं।
नहीं नहीं, मुझे
जी जी जी
Amish Devgan,
भी पांच सेकंड,
जी बिल्कुल दे रहा हूं, बीस सेकंड, बीस सेकंड, फिर आपके पास आ रहा हूं।
Amish Devgan. Sambit जी ने, संबित पात्र, डॉक्टर
इन्हीं के बातों का जवाब, और फिर
जी जी
संबित पात्रा ने बहुत तीखे हमले किए।
अगला मेरा नंबर है।
जवाब दस सेकंड, दस सेकंड सुन लें, दस सेकंड सुन लें।
कोई हमला नहीं किया,
आपने कहा कि एक हाथ में शस्त्र क्यों है, सुदर्शन चक्र क्यों है, खड़ग क्यों है? बिल्कुल ठीक है, ये राक्षसों के लिए है। भारत में आप राक्षस मानते किसे, पहले इसका जवाब दीजिएगा। दूसरी बात, अगर दूसरी बात, दूसरी बात मैं बता रहा हूं, मैं बता, बता रहा हूं, बता रहा हूं, आप बीच में बोले आप Amish Devgan, मैं बोलता हूं या बीच में बोलते हैं?
मैंने तीन नाम भी लिया, कसाब, अफजल गुरु, याकूब मेमन, उसको भी राक्षस नहीं, नहीं बीच में नहीं बोल रहा हूं प्रभु, ना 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 ना, दया, क्षमा, आप दया दिखाइए, क्षमा करिए,
जब ये बोलते हैं मैं बीच में नहीं बोलता। इतना संयम, आप, आप विद्वान व्यक्ति हैं, डॉक्टर हैं, आप संयम रखिए।
अमीश जी, इस
इंजेक्शन ही दे रहा था मैं।
आप सुनिए,
चलिए,
तरीके से तो डिबेट में और
मुझे, मुझे उम्मीद है आप सुनेंगे, मुझे
जी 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 मैं आपको
ये
उम्मीद है
मौका दे रहा हूं।
तो गलत है, ये एक व्यक्ति का
सुनेंगे। सुनिए, जहां तक इन्होंने कहा याकूब मेमन, अफजल गुरु, इन्हें फांसी पर लटकाया किसने? Congress की हुकूमत ने।
तो
ओ Rahul Gandhi ने
दूसरी बात, दूसरी बात, मैं डॉक्टर संबित पात्रा से यह आग्रह करना चाहता हूं, पूछना चाहता हूं, आप Taliban को मानते क्या हैं? क्या आतंकवादी संगठन मानते हैं या नहीं मानते?
बता बताता बताता
अमीश जी दो,
और अगर आप Taliban को आतंकवादी संगठन नहीं मानते तो
अब मुझे भी बोलना है।
जी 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 जी
देश के सामने स्पष्ट करिए, और अगर मानते हैं तो देश के सामने स्पष्ट करिए।
अब अब अब
ठीक है, शहजाद, शहजाद
अभी तक
मैंने मैंने
पहले बोल
भारत
मैंने
शहजाद की बात हो
ले,
सरकार ने Taliban
लगातार अब
शहजाद पहले बोल ले, फिर
को
मैंने लगातार इनकी बात
फिर मैं आपके
आतंकवादी संगठन नहीं माना।
सुनी, नहीं एक सेकंड एक सेकंड, मैंने लगातार इनकी बात सुनी, मैंने एक भी बार नहीं रोका।
पास भी आता हूं। शहजाद पूनावाला। जी जी जी
तो या आ, वो ठीक है
मेरा सवाल इनसे था, फिर इनसे भी हो जाएगा।
ठीक है, ये
नहीं, कोई नहीं,
आचार्य जी, हम भी डिबेट में अपना समय निकाल कर आए, केवल आप नहीं आए ना।
जवाब दे ले, फिर मेरे पास ऑडियंस भी है। जी
अब मेरी बात बीच में ना काटे। इन्होंने हिंदुत्व की बहुत सुंदर,
नहीं, मैं तो काटता ही नहीं, आप ही तीनों मुझ पर पिल पड़े थे।
अच्छा ठीक है, let him speak now.
देखिए ये विक्टिमहुड, हमारे पास पैन कार्ड, आधार कार्ड, इनके पास विक्टिम कार्ड। एनीवेज
भी पिल पड़े थे ये,
नहीं, मैं विक्टिम नहीं हूं, लेकिन हमला तीनों कर रहे थे।
देखिए, अब आप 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 कर लो, नमाज कर लो, सब चीज कर लो, फिर उसके बाद अब
अरे ये तो ये कहाँ पिल पड़े थे आपको?
ये भी ये भी मुझ पर हमला कर रहे थे, Congress का
मैं बोलूं अमित जी, मैं
तो अच्छा ठीक है
सर्टिफिकेट नहीं चाहिए।
अमित जी ये जो सिद्धांत वो चाहते थे पात्रा जी अपनाए, वो खुद नहीं अपनाना चाहते हैं।
आचार्य जी,
देखिए, तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, इन्होंने हिंदुत्व की बहुत सुंदर व्याख्या की, पर Rahul Gandhi कहते हैं, उनका बयान मैं आपको दिखाना चाह रहा था, वो तो हिंदुत्व में विश्वास ही नहीं रखते, तो पहले ये व्याख्या उनको समझाए। दूसरी बात, हिंदुत्व क्या है? कलाम बनकर आओगे तो बुद्ध और कसाब बनकर आओगे तो युद्ध, यह है हिंदुत्व। और हिंदुत्व की परिभाषा मैं एक और चीज बोलना चाहता हूं, मुझे गर्व है संबित पात्रा इफ्तार नहीं करता, मुसलमान होने के नाते मुझे गर्व है क्योंकि जो रोजा नहीं रखता उसको इफ्तार नहीं करना चाहिए, जो ढोंगी तरीके से इफ्तार करता है, चाहे वो मुसलमान हो या हिंदू हो, वो मेरे लिए अच्छा मुसलमान या अच्छा मुसलमानों का हितैषी नहीं हो सकता। संबित पात्रा इफ्तार के पैसे बचाकर मुस्लिम लड़कियों को शिक्षा दे, यह संबित पात्रा की जिम्मेदारी है। टोपी पहनकर टोपी पहनाने की जिम्मेदारी संबित पात्रा की नहीं।
दसियों डिबेट में सादाब भाई आपने कहा है कि मेरे पूर्वज जो थे वो हिंदू थे, भगवान राम को मानने वाले थे, गर्व है ना उस बात पे?
गर्व है मुझे, बिल्कुल गर्व।
अच्छी बात है, ये सच्चाई।
और श्री राम के पूर्वज आदम अलैहिस्सलाम है।
एक, एक सुन तो लीजिए मेरे बात, आप घबराइए मत।
जी
आपने कहा कि आपके पूर्वज हिंदू थे, बहुत अच्छे से पूजा पद्धति करते थे, भगवान राम की भी वो पूजा मान करते थे, मगर कुछ तो कारण रहा होगा जो आपने हिंदू पद्धति को माफीनामा देकर कन्वर्ट कर लिया अपने आप को, कुछ तो कारण रहा होगा।
निश्चित।
थोड़े से कारण के लिए आपने कन्वर्ट कर लिया। आप सोचिए, एक इतने बड़े कारणों के कारण होते हुए भी इतनी मार खा, दस साल।
ये क्षत्रिय का अपमान है संबित जी, नहीं नहीं क्षत्रिय का अपमान नहीं।
आप क्षत्रिय हैं, ये क्षत्रिय हैं, ये पहले पता लगाओ, ये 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 क्षत्रिय,
इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि राजनाथ जी राजनाथ जी डर जाएंगे। नहीं, इसका मतलब राजनाथ जी डर के पाकिस्तान चले जाएंगे। ये नहीं, ये राजनाथ जी पे सवाल है, ये सवाल राजनाथ जी पे है।
ये क्षत्रिय है, ये पहले नहीं नहीं एक नहीं नहीं एक एक एक, एक सेकंड एक सेकंड एक एक
राजनाथ जी कायर नहीं है, राजनाथ जी डर करके
अब मेरे को शहजाद के
एक सेकंड एक
धर्म परिवर्तन नहीं
पास जाना
सेकंड।
करेंगे।
पड़ेगा कि भाई
अमीश भाई पहले, अमीश भाई
योगी जी डरने वाले नहीं है।
ये देखिए
ये तो गलती आपकी है।
नहीं नहीं नहीं,
एक सेकंड एक सेकंड, ये क्या अमीश भाई सुबह से बोल रहे हो सादाब भाई सादाब भाई, ये पीस पार्टी, अभी ये बोल रहे हैं मैं क्षत्रिय हूं,
नहीं है तो शहजाद चौहान ही भाई।
मुझे गर्व है।
और ये गर्व भी है इनको।
इसका मतलब राजनाथ जी पे सवाल कर रहे हैं आप।
ये राजनाथ जी के बन,
अरे राजनाथ सिंह
राजनाथ जी पे सवाल।
आप बोल रहे हैं कि राजनाथ जी के वंशज हैं, ये क्या हो
का क्या मतलब आ गया?
संबित जी, संबित जी ये कह रहे हैं कि क्षत्रिय जो है डर के धर्म परिवर्तन कर लेते हैं।
रहा है, ये क्या हो रहा है? ये मुझे ये, ये गुरु आचार्य जी, ये नहीं नहीं सुनिए, ये आचार्य जी, अरे मैं समझ गया, ये
संबित जी ये कह रहे हैं कि क्षत्रिय डर के धर्म परिवर्तन कर लेते हैं। हाँ,
वैसे वै, वैसे जहां तक मेरा जहां तक मेरा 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 ज्ञान कहता है कि
जब डिबेट चल रहा था आचार्य जी ने चुपके से कन्वर्ट कर दिया है, ये आचार्य जी ने चुपके से कन्वर्ट कर दिया डिबेट के बीच में।
क्या
वैसे जहां तक मेरा ज्ञान कहता है कि मुसलमानों में शिया सुन्नी होते हैं, अहमदिया हो सकते हैं, एक
ये आप क्षत्रिय कब से बन गए?
आप राजनाथ जी पे सवाल कब से कर रहे हैं?
सेकेंड एक सेकेंड, अब और सत्तर फिरके होते हैं, उसमें क्षत्रिय तो कोई फिरका नहीं होता।
इस्लाम में इस्लाम में कोई जातिवादी वैसी नहीं होती, पर मैं इनसे सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि आज ये कहते हैं कि ये क्षत्रिय हैं, कल ये कह रहे थे कुछ और हैं। मैं इनसे पूछता हूं, ये गर्व से कह रहे क्षत्रिय है, एक बार मस्जिद में, ये सेकुलरिज्म की जो ट्रैफिक है वन वे नहीं होनी चाहिए। मंदिरों में कई बार इफ्तार देखा है हमने, इनको बोलो एक बार एक बार मस्जिद में हनुमान चालीसा पढ़वा दे। ये क्षत्रिय गर्व के क्षत्रिय हैं।
मंदिर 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 नमाज के लिए।
मैं चाहता हूं कि नाराय तकबीर लगाने वाले हमारे साधु जी भी जाए वहां पर और वहां पर हम हनुमान चालीसा
सुन शहजाद, शहजाद भाई, अरे
सुनिए जरा, ये कुछ
करें मस्जिद
सुन, सुन तो लीजिए,
बड़ा महत्वपूर्ण मंदिर के बारे में बोल रहे हैं।
में कराएं।
मस्जिद इबादत की जगह है, अल्लाह की इबादत।
हनुमान चालीसा क्या है?
सुन सुन अल्लाह अरे पूरा तो होने दो, पूरा होने दो।
अरे गर्व, अरे गर्व महसूस करने वाले क्षत्रिय बताओ।
नमा मस्जिद में नमाज हो, मस्जिद में नमाज हो, मंदिर में पूजा हो, यही हिंदुस्तान है।
वैसे तो मैं भी लोहाना से हूं, पर बताइए, मैं भी लोहाना जात से ही हूं, मैं भी लक्ष्मण जी का वंशज हूं, बताइए आप।
मस्जिद में नमाज हो, मंदिर मंदिर में पूजा हो, यही हिंदुस्तान है।
ना ना, हनुमान चालीसा मस्जिद में होगी क्या?
नहीं, क्या क्या आप कब्जा करना चाहते कर तो लिया ना कब्जा,
अब एक एक लास्ट लाइन संबित जी, एक लास्ट लाइन
ठीक है, मैं मैं विषय पर आता हूं,
कब्जा किया ना।
एक लास्ट लाइन एक लास्ट लाइन।
जो दस सेकंड में विषय पर आता हूं।
ये सेकुलरिज्म की गंगा केवल एक दिशा में नहीं बहनी चाहिए। इफ्तार हो मंदिरों में, वाह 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 वाह, नाराय तकबीर लगाए हमारे आचार्य जी, वाह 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 वाह, पर ये हर हर महादेव नहीं बोलेंगे, वंदे मातरम नहीं बोलेंगे, और ना इनमें हिम्मत है कि कभी हनुमान चालीसा कराए।
जी आचार्य जी, आचार्य जी मान लिया Congress पार्टी देश की सबसे बड़ी सेकुलर पार्टी है, Congress से बड़ा सेकुलर कोई नहीं है। Rahul Gandhi आपने बोला महापुरुष है, लेकिन यह बताइए ये कौन सा ज्ञान कहता है किसी पार्टी के नेता का कि माता की शक्तियां कम हो रही हैं? अरे जी सरकारें किसी की आए, पंडित नेहरू की सरकार भी आई इस देश के अंदर, इस देश में इंदिरा जी की सरकार भी आई, इस देश में देवेगौड़ा की सरकार भी आई, इस देश में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार भी आई, इस देश में नरेंद्र मोदी की सरकार भी आई। माता की शक्तियां कम हो जाती हैं किसी सरकार और किसी फैसले से। क्या आपको लगता नहीं है कि ये कहना अपने आप में गलत है?
देखिए Amish Devgan, मैं ना तो ये क्या कह रहे हैं, ये क्या कह रहे हैं, जो जो भी कह रहा है, जो भी कह रहा है,
मैं तो Rahul Gandhi की बात कर रहा हूं, इसीलिए मैं न शहजाद की बात कर रहा हूं, न संबित की बात कर रहा हूं, न शादाब भाई की बात कर रहा हूं। मैं तो आचार्य जी, महापुरुष जी जो आपने बोला, राहुल जी, Rahul Gandhi जी की बात कर रहा हूं।
मैं मैं जवाब दे रहा हूँ। मैं शुरू करता हूँ, उस पर बीच में आप बोल पड़ते हैं, इसलिए ये व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। मेरी बात को पूरा होने दीजिएगा।
छाती पर पत्थर रखा है, छाती पर। मैं मैं इनसे, मेरी संवेदनाएं हैं, मैं इनकी स्थिति जानता हूँ।
नहीं।
देखिए देखिए,
आप छाती से पत्थर उठा दीजिए ना। छाती
आचार्य जी ये भी आपके लिए हैं। <laughs> Rahul Gandhi को डिफेंड करना आसान नहीं है।
महापुरुषों को वैसे भी डिपेंड करना आसान बात नहीं।
नहीं नहीं
जी बोलिए, बोलिए आचार्य जी, माफी।
अच्छे आदमी है आचार्य जी।
हम्म। आ, सवाल करिए दोबारा जरा।
आचार्य जी मैं दोबारा सवाल कर लेता हूं। मेरा सवाल बड़ा सरल है कि ये माता की शक्तियां कैसे कम हो जाती हैं, मतलब ये किसी की सरकार बनने से?
महापुरुष, महापुरुष ने कहा है।
हाँ, देखिए, जब माँ से बेटा बात करता है तो बड़े अधिकार से करता है और वात्सल्य में आके करता है। माँ से शिकायतें भी करता है, माँ के सामने रोता भी है, माँ के सामने लड़ाई भी करता है। तो राहुल जी जो हैं एक सच्चे हृदय के एक सच्चे भक्त हैं और वो उनकी भावना पर, उनकी श्रद्धा पर सवालिया निशान उठाना ये ठीक नहीं है। अगर कभी Rahul Gandhi आपसे मिलें या आपको मिलें तो उनसे ज़रूर पूछिएगा, हो सकता है वो अच्छी तरह जवाब दे दें। मैं अब दूसरी मैं
नहीं, पर मैं आपसे जान रहा हूं, आप इतने बड़े आध्यात्मिक गुरु हैं, मैं आपसे जान रहा हूं, क्या किसी की सरकार बनने से कल को हो सकता है कि ये नरेंद्र मोदी की सरकार चली जाए, उसके बाद आपकी सरकार आ जाएगी तो माता की शक्तियां बढ़ जाएंगी
भाई मैं आपको जो बात, मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे क्या कहा, <clears throat> Rahul Gandhi ji जब आपको मिलें तो उनसे ज़रूर पूछिएगा।
क्या इस पर? मतलब मतलब
मैं जहाँ तक समझता हूँ वो एक निर्मल हृदय व्यक्ति हैं, मैंने पहले भी कहा।
तो ये कह रहे थे कि राहुल जी जाके माता से बात कर रहे थे, सोनिया जी से बात कर नहीं पा रहे हैं, जाके माता जी से बात, मतलब बताइए वहां दुर्गा जी से बात कर रहे हैं। दूसरी बात है, देखिए दुर्गा जी की शक्ति कभी क्षीण हो नहीं सकती, वो जगत जग, जगदम्बे है।
किसी की अगर किसी माता की शक्ति कम हुई है इस काल में तो वो केवल सोनिया जी है। सोनिया जी के रहते हुए जिस प्रकार से राहुल जी और प्रियंका जी ने Congress को मिट्टी में मिलाया है, सोनिया जी की पावर और शक्तियां क्षीण हो गई हैं, समाप्त हो गई हैं, इसमें कोई दो मत नहीं है। इसको आप कंफ्यूज मत करिए, ये तो खुद आचार्य जी मानेंगे। और देखिए, मैं हाथ जोड़ के इसमें कोई राजनीति नहीं करना चाहता, कृपया करके हिंदू देवी देवताओं को, अल्लाह को भी, जीसस को भी, वाहेगुरु को भी आप राजनीति से बाहर रखिए।
अपमानित।
ये इस प्रकार से ये वाहेगुरु जी का हाथ है, ये Congress का हाथ, Congress का हाथ वाहेगुरु जी का हाथ है। आप किसी सिख भाई को बोलिए, वो वो नाराज हो जाएंगे। ये खिलवाड़ है किसी के धर्म के साथ, ऐसा नहीं बोलना चाहिए।
बिल्कुल आप, आप आपकी बात सही है कि किसी भी धर्म के
चौरासी के दंगों में पांच हजार सिखों का कत्लेआम करके वाहेगुरु जी का हाथ Congress का हाथ है।
किसी भी धर्म के विशेष के बारे में, किसी भी धर्म के बारे में
वाह,
पंच प्यारे वाला भी बोला था अभी।
ऐसा नहीं बोल। ठीक है आचार्य जी, मैं आपको मौका दूंगा, लेकिन मैडम आप कुछ पूछना चाहती थी या कुछ कहना चाहती हैं?
हाँ,
अ, मेरा कहने का मतलब अ, मैं ये कहना चाह रही हूँ कि जो धर्म है उस पे जो लड़ाई ये करवाते हैं, ध्रुवीकरण की जो राजनीति करते हैं, ये Congress से शुरू हुई थी।
कौन करवाता है लड़ाई?
देखिए Congress शुरू हुई, भारतीय जनता पार्टी ने तो आके ये बताया है, या आप ये समझिए हिंदुज्म में तो ये बताया गया कि हम सब एक हैं। ये तुष्टिकरण की जो राजनीति है ये Congress सरकार से, आज सत्तर साल हो गए हमारे देश को आज़ाद हुए, ये कुछ नहीं कर पाए क्या? आज अगर
आपको लगता है सत्तर साल में Congress ने कुछ नहीं किया?
बिल्कुल कुछ नहीं किया। क्या किया मुझे बताइए। आज ये आज राहुल जी बात करते हैं गरीबी पे, क्यों गरीबी सत्तर साल में क्या थी? आज किसी बात पे बात करते हैं सड़कों पे, क्यों सत्तर साल में इन्होंने क्या किया? सिर्फ इन्होंने पैसा खाया।
जी आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये पूछना चाह रहा था संदीप पात्रा जी, जो भारत संबित संबित पात्रा जी, नहीं मैं सत्ता में वो हैं, आचार्य
संबित संबित पात्रा आचार्य जी से कुछ नहीं पूछना चाहते आप?
आप मेरे से ही पूछ लीजिए, कोई बात नहीं।
जी से पूछूंगा और सबसे ये पूछ रहा हूँ, क्या मुसलमान भारत अम्मी की जय बोल सकता है भारत माता की जगह, हाँ या ना? आप इस नारे भारत अम्मी की जय बोल सकता है?
भारत क्या बोलते थे? क्या भारत?
एक सेकंड,
अम्मी,
भारत अम्मी की जय बोल सकता है, जहां भारत माता को भारत माता से जोड़ते हैं, क्या हम इस तरीके से कर सकते हैं इस चीज को?
ठीक। देखिए, मैं मेरे को तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है। वैसे मेरे भाई ने सवाल पूछा कि भारत माता की जय के बदले आ, क्या मुसलमान भारत, सैयद साहब ने पूछा कि भारत माता की जय के बदले भारत अम्मी की जय, तो इसका डेमोन्स्ट्रेशन ये आप सैदाब जी जरा भारत अम्मी की जय बोल के दिखाइए।
सैयद साहब का तो सवाल था।
देशभक्ति दिखाने के लिए, नहीं बोल रहा हूं, देशभक्ति दिखाने के लिए किसको क्या स्लोगन बोलना है उस पर डिपेंड है।
बोलिए बोलिए, अरे बोलिए भाई, वही नहीं बोल रहे, आपकी बात ही नहीं
और
अब
मान रहे,
अमीश भाई,
देखिए,
बताओ।
अमीश भाई नहीं टेन सेकंड, अमीश भाई, अमीश भाई कंप्लीट, let
कंप्लीट करें।
हाँ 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 बोलिए।
me complete. देश अपनी देशभक्ति दिखाने के लिए अलग अलग लोगों ने नारे इस्तेमाल किए।
अच्छा अभी इतना बेनिफिट दिया है,
और एक बात बता दूं, कारगिल की लड़ाई भारत माता की जय नहीं, नारे तकबीर अल्लाह अकबर से जीती गई थी। तो मैं देशभक्ति के लिए
हाँ
क्या बोल रहे हैं आप?
नारे तकबीर लगाता हूं।
अब
ये क्या बोल रहे हैं,
ये ये मैं
सुना,
मतलब
ये
अब समझ गए
सबूत के साथ कर,
देख कारगिल,
आप,
ये ये ना
ये क्या
अब समझ गए आप।
क्यों लगाए गए थे वो भी बता दूंगा, क्यों लगाए गए थे वो भी बता दूंगा मैं आपको।
क्या क्या मतलब क्या बोल रहे हैं आप? सोचिए, कहाँ आप, मतलब यहाँ पर भी आप कारगिल की लड़ाई को भी आप यहाँ सांप्रदायिकता के के, के, के पूरे ढोंग में फंसाना चाहते हैं आप? उनको तो नहीं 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 आपने अभी अल्लाह अकबर कहा,
देशभक्ति के दो स्लोगन है ना, कोई भारत माता की जय कह करके बोलता है, कोई जय हिंद बोलता है। मैं जय हिंद बोलता हूं कि मैं एंटी नेशनल हो गया। नहीं, मैं एंटी नेशनल हो गया।
अभी आपने बहुत गलत बात बोली और मुझे नहीं लगता यहां पर कोई भी उस बात को समर्थन करेगा।
आपने कहा कर, आपने कहा कि नारा नाराय तकदीर, नाराय तकबीर और अल्लाह अकबर बोल के कारगिल का युद्ध जीता गया था, ये गलत है और ऐसा कहना भी गलत है। और जहां तक भारत अम्मी की जय, आप लगा दीजिए नारा, आप लगा दीजिए।
बिल्कुल
माता की जय, भारत अम्मी की जय, इसमें तकलीफ क्या है?
तो अच्छी बात है, आप भी भारत अम्मी की जय बोल दीजिए।
नहीं, उनकी मर्जी है, मैं नहीं बोलता ना, उनकी मर्जी है,
देखिए अमीश,
अब देखिए ये तो ये भी तो मुसलमान है तो तैयारी नहीं है।
वो जो चाहे बोले, मैं जय हिंद बोलता हूं, मैं जय हिंद बोलता हूं,
नहीं बोलने कोई परेशानी ना, आप भी
ये तो
मैं नहीं, ये ये छुरी
मत बोलिए, लेकिन।
अरे आप ही ने
लेकर कहेंगे, संबित भाई चाकू लेकर
अमीश
नहीं नहीं मैं मैं कहां बोल रहा हूं, सईद भाई बोल रहे हैं।
कहेंगे नहीं बोलना पड़ेगा, तोप लेकर कहेंगे कि बोलना पड़ेगा मुझे।
अरे वो तो सईद भाई बोल रहे हैं कि
अरे सईद भाई बोल रहे हैं कि मुसलमान लोग चाहते हैं कि वो भारत अम्मी की जय बोले। मैंने कहा बैठा तो है मेरे बगल में मेरा छोटा भाई, यही बोल दे मेरे को। मैं तो
शहजादपुरे वाला आप बोलेंगे, ठीक है, शहजाद को बोलने का
जिसकी जिसकी जो मर्जी है बोल दे।
तो आप अम्मी के बदले क्या बोलना चाहते हैं वो बोल
मौका दीजिए।
एक सेकंड, हाँ,
दीजिए।
शहजाद जी, शहजाद जी, शहजाद जी बोलिए।
मैं भारत माता की जय भी बोलूंगा, वंदे मातरम भी बोलूंगा और हर हर महादेव जय श्री राम भी बोलूंगा। और मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि ये नारे जो थे भारतीय जनता पार्टी के आने से कई वर्षों पुराने के नारे। जय श्री राम तो 5000 साल पुराना है, वंदे मातरम और भारत माता की जय, माफ कीजिएगा, जब भारतीय जनता पार्टी तो 1980 में बनी है, उससे कई वर्षों पहले भारत की आज़ादी की लड़ाई जो लड़ी गई, इसको एकत्रित करने वाले नारे ये नारे थे। और उस समय कोई ये नहीं देखता था कि हम बीजेपी है या हम Congress है, वो देखते थे हम भारत माँ के लिए लड़ते हैं। चलिए इनको अम्मी पसंद है तो अम्मी का शब्द इस्तेमाल करें, पर मैं आचार्य जी से यही कहता हूँ, हमेशा कहता, 10 मिनट पहले कहा था कि इनसे आप जो उम्मीद करते हैं ना इनसे कि आप नाराय तकबीर लगाएंगे तो ये लगाएंगे हर हर महादेव, आप कहेंगे कि मैं इफ्तार करवा दूं मंदिर में तो ये मस्जिद में खोल देंगे दरवाजे, ये आपके सामने नमूना खड़ा है और ये अपने आप को क्षत्रिय बता रहा था।
नहीं, आ नहीं, ये सबसे बड़े नमूने आप हैं।
ये अलौकिक ज्ञान Rahul Gandhi और ये शादाब, ये अलौकिक ज्ञान वाले लोग, ये अपने आप को इस्लामिक क्षत्रिय।
नहीं नहीं, आप जाइए किसान आंदोलन में देखिए कि जब किसान जा रहा था तो मस्जिद खोली गई किसानों को रुकने के लिए। ये नमूने को मैं बता रहा हूं कि किसानों के लिए मस्जिद खोली गई,
हाँ
नहीं, कोई नमूना नहीं है,
वो मुसलमान
अच्छा,
दो, मेरे दोनों सम्मानित
नहीं थे।
हनुमान चालीसा भी करा लेना है।
मेहमान हैं। आर पार के टक्कर में वक्त है एक अंतराल का, ब्रेक के बाद भी ये खास एडिशन स्टूडियो से आज जारी रहेगा। एक सेकंड, एक सेकंड, आप, आप माइक लगाइए, आप, आप दस सेकंड अपनी बात। नहीं नहीं, ये क्या तरीका है? आचार्य, आचार्य जी ऐसे ऐसे।
नहीं आचार्य जी रुकिए रुकिए, अरे अरे राहुल
ये क्या तरीका है?
वेलकम बैक, आप देख रहे हैं आर पार की टक्कर news18 India पर। आचार्य जी, क्या Congress को एक तरह से भारतीय जनता पार्टी ने जो Congress का आरोप है और आपका, आप कई बार आरोप लगाते हैं कि बीजेपी Congress पार्टी को एंटी हिंदू, एंटी इंडिया साबित करना चाहती है, लेकिन Taliban के साथ RSS का कंपैरिजन किसने करा? दिग्विजय सिंह साहब ने।
मुस्लिम ब्रदरहुड के साथ भी।
और देखिए, अभी विषय उठा तुष्टिकरण का, एक हमारी छोटी बहन ने उठाया तुष्टिकरण। Congress पर इल्ज़ाम है कि साहब Congress तुष्टिकरण करती है। मैं एक बात संबित पात्रा जी से पूछना चाहता हूं जिम्मेदारी से कि Congress के शासनकाल में ऐसी कोई स्कीम, ऐसी कोई योजनाएं जो मुसलमानों का तुष्टिकरण कर रही थीं और इन्होंने उनको हटाया हो, एक गिना दें नंबर एक मेरे बाद में जब मैं बोल के निबट जाऊं, ठीक है, पहली बात ये जिम्मेदारी से आप, ठीक है।
ठीक है, आप खाली बोल जो, निपटो मत, उसके बाद मैं बोलूँ।
दूसरी बात, निपटना तो पड़ेगा ही, आपसे कुश्ती तो होनी है, ठीक है। दूसरी बात, Amish Devgan, तुष्टिकरण क्या होता है?
बीजेपी का इल्जाम है Congress ने हिंदुस्तान के मुसलमान का तुष्टिकरण किया। मैं तो कह रहा हूं बीजेपी ने तो पाकिस्तान का तुष्टिकरण किया। तुष्टिकरण कब हुआ? जब प्रधानमंत्री मोदी जी शपथ में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को बुलाते हैं। तुष्टिकरण कब हुआ? जब वो बिना बुलाए नवाज शरीफ के घर जाते हैं। तुष्टिकरण कब हुआ? जब जनरल मुशर्रफ जिसने कारगिल कराया उसको रेड कारपेट वेलकम करके आगरा में बुलाते हैं। तुष्टिकरण कब हुआ? जिस वक्त हमारे पठानकोट और उरी हुआ और उनकी जांच के लिए पाकिस्तान की एजेंसी को बुलाया गया। नंबर ये चारों पॉइंट का जवाब दे दें जिम्मेदारी से। जहां तक बात आई धर्म की, मैं ऐसा मानता हूं Amish Devgan, शहजाद पूनावाला के बड़ा हमला था मुझ पर, संबित पात्रा ने बड़ा हमला किया। मैं ऐसा मानता हूं कि मैं जो भी ईश्वर है वो एक है, एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति एकम सद विप्रा बहुधा वदंती।
बिल्कुल आप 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 ये सब बात मानते हैं, लेकिन झारखंड में आपकी सरकार, झारखंड में Congress और Congress और जेएमएम की सरकार नमाज रूम की बात कर रही है, वो तुष्टिकरण है या या वो सेकुलरिज्म है?
मुझे Amish Devgan, मुझे Amish Devgan में भी पांच सेकंड, पांच सेकंड मुझे अमीश दे, पांच सेकंड, पांच सेकंड, पांच सेकंड तो सह लो यार, पांच सेकंड तो सह लो मेरे भाई, पांच सेकंड सह लो।
बताइए ना। नहीं ना, मैं आपको पंद्रह सेकंड दे रहा हूं सर, आप मुझे बताइए। आपने आप बोल, अच्छा ठीक है, बोलिए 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 बोलिए, पांच सेकंड।
मुझे Amish Devgan में भी भगवान नजर आता है और शहजाद में भी, और इन्हें इसमें सादाब में नमूना नजर आता है, मुझे नमूनों में भी भगवान नजर आता है।
मैं एक सेकंड, नहीं नहीं, मुझे इसका जवाब, मुझे इसका जवाब दे,
बात खत्म। अब संबित पात्रा जवाब दे
लेकिन मेरे सवाल का
मुझे इसका जवाब
दें।
जवाब दीजिए। जेएमएम, जेएमएम और आपकी Congress की सरकार ने नमाज रूम की बात करी, क्या ये सेकुलरिज्म है या ये तुष्टिकरण है?
देने दीजिए।
एक बात बताओ, कहीं किसी के अकीदे का, आस्था का सम्मान करके अगर कहीं नमाज पढ़ने की अनुमति दे दी जाती है या मंदिर में, मंदिर के बाहर पूजा करने की अनुमति दे दी जाती है, नहीं नहीं, भारत इतना छोटा देश है, हमारा धर्म इतना छोटा देश है कि कहीं नमाज पढ़ने से ये खंडित हो जाएगा?
आप बताइए। तो मतलब केंद्र में आपकी सरकार आएगी, संसद में भी नमाज रूम बनेगा तो संविधान? जी जी जी, एक सेकंड, एक सेकंड, शहजाद पहले बोले, तीस सेकंड।
हैं? ये कहाँ की वाहियात बातें हैं और
दस
शहजाद
तर्क लेके आ
सेकंड, पांच सेकंड, पांच
शहजाद शहजाद,
गए आप लोग हैं?
सेकंड ही लूंगा,
जी जी
अगर ये म, ये मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं पढ़ें, लेकिन अगर ये हमसे कहें
पांच सेकंड ही। अब आचार्य जी आपका हो गया आचार्य,
अरे ये बात अब उत्तर
ये हमारे भाई हैं,
नहीं नहीं आचार्य
प्रदेश तक चली गई है ना,
नहीं नहीं, ये हमारे
जी जवाब नहीं सुनना चाहते
तो क्या केंद्र
भाई हैं, ये
इसलिए ये कर रहे हैं।
में आपकी सरकार आएगी
अमीश जी, आचार्य
हमारे भाई हैं, अगर हम
आचार्य जी?
जी,
इनकी आस्था
तो केंद्र में आपका
आचार्य जी जवाब नहीं
का सम्मान करते हैं,
शासन आएगा,
चाहते इसलिए ये कर रहे हैं।
अमरनाथ यात्रा पे
भारत के सदन में नमाज रूम बनाएंगे
आज
सारे
क्या?
एक सेकंड अमीश, अमीश ये, ये अब इनका समय
मुसलमान, अमरनाथ यात्रा पे सारे मुसलमान
वो
हो गया।
सेवा करते हैं, तो क्या उनका धर्म खंडित हो जाता है?
विषय अलग है।
अमीश जी आचार्य जी का समय हो गया,
क्या उनका धर्म
अच्छा
मेरे समय
खंडित हो जाता है?
ठीक है आचार्य जी, आचार्य जी
हैं?
हाँ, हो गया इनका समय।
एक सेकेंड,
मतलब एक नमाज का मुसल्ला
ये ये
अमरनाथ यात्रा नमाज
बिछाने से धर्म
गलत है, ये देखिए
रूम के साथ कैसे आ गई?
खंडित हो जाएगा, हिंदू धर्म छोटा हो जाएगा?
अमीश जी ये जानबूझ के कर रहे हैं समय बर्बाद करने के
अच्छा ठीक है, अच्छा अच्छा आचार्य जी, आचार्य जी, आचार्य जी आपने बोला ना
नहीं नहीं, क्या धर्म छोटा हो जाएगा?
देखिए ये
पहले
शहजाद शहजाद
जानबूझ के समय बर्बाद कर
बताओ, धर्म
शहजाद,
रहे हैं, इनकी स्ट्रैटेजी है पुरानी है, मैं जानता हूं।
छोटा हो जाएगा? मेरे सवालों का जवाब संबित पात्रा ने।
ठीक,
अच्छा ये, ये कौन
शहजाद तुम बहुत बोल लिए, शहजाद बहुत बोली, संबित पात्रा
अच्छा
होते तय करने वाले,
तुष्टिकरण पे, तुष्टिकरण पे
ठीक है, अरे
ये कौन होते तय
जवाब दें।
तीस सेकेंड वो
करने वाले,
शहजाद मियां बहुत बोल
वो कुछ बोलना चाहते हैं,
ये कौन होते हैं, ये कौन
लिए तुम।
वो कुछ बोल ले, वो आप जवाब दे ले,
होते तय करने वाले?
अरे भाई मुझे पता वो टाइम
फिर संबित बोलेंगे।
ये तय
खराब करेंगे।
एक सेकेंड, एक सेकेंड शहजाद,
संबित पात्रा को जो मैंने
ये
आचार्य
सवाल किया उसे उन्हें जवाब
ये अमीश जी
बिल्कुल वो
नहीं देने देंगे,
ये गलत है,
मौका उनको मिलेगा जवाब देने के लिए।
नहीं देंगे वो जवाब।
ये, ये मॉडरेटर और एंकर नहीं है
बिल्कुल आप बोलिए, आप बोलिए।
नहीं नहीं, मॉडरेटर आप भी नहीं है शहजाद, आप मॉडरेटर नहीं, आप आप बहुत ज्यादा बोल रहे हैं, आप भी अपनी सीमाओं को पार कर रहे हैं।
और Congress पार्टी की स्थिति नहीं है। अमीश जी आप ये देखिए, अमीश जी क्या है ये, अमीश जी क्या तरीका है?
मेरा सवाल संबित पात्रा से, भाजपा के प्रवक्ता ये हैं शहजाद
अच्छा
नहीं अमीश जी नहीं,
पूनावाला, पहले बताइए ना।
ठीक है, वो
नहीं नहीं नहीं,
आप आपसे मैं
अपनी बात
पहले बताइए, नहीं
समय,
को रखना चाहते हैं।
भाजपा का प्रवक्ता कौन है?
अमीश जी
अच्छा भाजपा
भाजपा का प्रवक्ता कौन है?
मैं देश का
मैंने सवाल किससे
का प्रवक्ता संबित
प्रवक्ता हूं, मैं देश का,
किया?
पात्रा है, वो भी अपनी बात को
मैंने
क्यों भाजपा के अलावा
रखना
सवाल किससे
देश
चाहते हैं।
किया?
ऐसा एक सेकंड,
में बात ही नहीं होती किसी से।
Amish Devgan, मैंने सवाल किससे किया? डॉक्टर संबित
अच्छा देखिए अब मेरा
नहीं, ये
पात्रा से किया।
मेरे पास
मेरा जवाब संबित
गलत है, आप ये
समय नहीं बचा है।
पात्रा देंगे।
संरक्षण नहीं, संरक्षण
मैंने
शहजाद शहजाद शहजाद
दीजिए मुझे।
सवाल किया सरकार पर, मैंने सवाल किया
शहजाद शहजाद,
ये अमीश जी
भाजपा पर, उसके
बस तीस सेकंड उनको देंगे आप
इस तरीके, ये
प्रवक्ता कौन है? डॉक्टर संबित पात्रा है या
आचार्य जी,
क्या तरीका है भाई?
शहजाद पूनावाला है?
ये क्या तरीका है?
अमीश जी
बोलिए बोलिए बोलिए।
नहीं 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 नहीं, शहजाद पूनावाला सवाल नहीं किया मैंने।
इन्होंने देखो पांच मिनट से समय बर्बाद कर रहे हैं,
मेरे सवाल का जवाब मैं संबित
पर
ये पांच मिनट से।
पात्रा से लूंगा।
मैंने उनसे सवाल किया है, मैंने उनसे
नहीं नहीं, मैं संबित पात्रा से लूंगा जवाब, मैं
इस तरीके से नहीं होना
कोई मैंने उनसे सवाल किया है।
संबित पात्रा से सवाल लूंगा। ना ना ना, मैं संबित
एक सेकंड, एक सेकंड,
जनता जनार्दन फिर सरकार।
पात्रा से, ना ना ना, मैं संबित पात्रा से, ना ना, मैं संबित पात्रा, नहीं नहीं नहीं, छोड़ो, नहीं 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 नहीं, मैं सुनूंगा
ठीक है ठीक है, आप पहले पहले वो, अरे वो मैंने उनसे सवाल किया है।
नहीं, मैं कान में उंगली दे
आप मत सुनिए, कान में
अच्छा उंगली दे
दूँगा, मैं
घी डालिए।
दीजिए आप, दस सेकंड तो सुन लीजिए।
सुनूँगा नहीं। नहीं नहीं, ये कोई बात नहीं, ठीक है, आप इनसे जवाब लो, मैं जा रहा हूँ।
ये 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 देखिए ये देखिए ये देखिए, हाँ, जा
एक सेकंड, ये क्या तरीका है?
नहीं, thank you, thank you.
सकते हैं, जा सकते हैं। Rahul Gandhi की, राहुल नहीं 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 नहीं,
No no, मैं जा रहा हूँ, आई I do not like.
नहीं ये क्यों, ये क्यों?
नहीं, मैं जा रहा हूँ।
ये कैसा तरीका है, ये क्या तरीका है, ये
मैं मेरा सवाल संबित पात्रा से, अगर
अच्छा
ये ये
नहीं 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 नहीं
ठीक है,
असहिष्णुता है, ये असहिष्णुता है।
Amish Devgan अगर संबित पात्रा जवाब देंगे तो मैं सुनूँगा।
ये ये अमीश जी, आप
संबित पात्रा जवाब
अच्छा ठीक है,
आपके ऊपर ये अंकुश
देंगे तो मैं सुनूँगा।
अच्छा मैं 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 मैं
नहीं कर सकते,
मेरा सवाल
एक सेकंड,
नहीं, आप
इनसे, इनका
एक सेकंड, आप
डिक्टेट थोड़ी होंगे,
जवाब सुनना चाहता हूँ।
आप माइक लगाइए, आप आप दस सेकंड अपनी बात।
No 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 no, not at all, not at all, not at
हाँ,
नहीं नहीं ये क्या तरीका है?
all, नहीं सुनूँगा।
ये क्या
यही
कोई ये भी पैनलिस्ट
तरीका है? वो
तरीका, अरे यही तरीका, ये गुंडागर्दी
है?
ये नहीं नहीं, ये इनकी है, ये
क्या आपकी, ये आपकी दादागिरी है क्या?
ना ना कोई कोई
ये
गुंडागर्दी कर रहे हैं।
कौन गुंडा?
गलत बात है Amish Devgan.
नहीं नहीं ये
आचार्य जी, आचार्य जी,
मैंने सवाल इनसे किया, मैंने सवाल इनसे किया, नहीं
माइक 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 लगाइए, माइक लगाइए, माइक लगाइए,
आचार्य जी, ये
नहीं तो मेरा
माइक लगाइए।
बहुत गलत कर रहे हैं,
मैं उनको
जवाब, मेरा जवाब दो, मेरा
ये इतना डर रहे हैं,
पहले वो बीस सेकंड बोल रहे, उसके बाद वो करेंगे।
जवाब, ना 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 ना, पहले
ये डर रहे हैं,
अच्छा
संबित पात्रा जवाब
ये
एक सेकंड सर,
देंगे, पहले संबित
ये ये
अरे ये
पात्रा जवाब देंगे।
ये डर रहे हैं,
कैसे अब मैं आप धर्म संकट में बता दिया
नहीं नहीं नहीं, मैं आपकी हर बात
ये डर रहे हैं,
मुझे।
मानता हूँ Amish Devgan, मैं आपकी हर बात मानता हूँ Amish Devgan
अच्छा निवेदन मेरा सीधा, अच्छा एक आचार्य जी,
ये अन्याय है, ये
नहीं, Amish Devgan नहीं,
आचार्य जी प्लीज प्लीज मेरा
अन्याय है, ये
Amish Devgan नहीं, अमीश
निवेदन सुनिए।
अन्याय है,
देवगन, मैं आपकी हर बात मानता हूँ, माफ करना,
एक सेकंड, एक सेकंड,
नहीं अमीश जी, आप आप इन्हीं से करवा दीजिए, मैं डिबेट छोड़कर चला जाऊंगा, मैं डिबेट
ये ये मजाक नहीं है, देश देख रहा है, मेरा जवाब दिलवाइए।
मैं बिल्कुल दे रहा हूं।
छोड़कर चला जाऊंगा,
ना ना ना, बाद में बोलेंगे,
अच्छा एक एक सेकंड,
मैं डिबेट
शहजाद बाद में बोलेंगे,
अरे
छोड़कर चला जाऊंगा अगर
नहीं नहीं, शहजाद बाद में बोलेंगे, ना ना ना
एक सेकंड, ऐसे ऐसे कैसे होगा?
अरे
हाँ,
अच्छा तीस
क्षमा दया
ना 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 नहीं, मैं
सेकंड, तीस सेकंड, बोलिए बोलिए बोलिए।
करुणा कहाँ गया,
ना ना ना, हो गया हो गया हो गया, नहीं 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 नहीं,
क्षमा, दया, करुणा की बात कर रहे थे,
अरे अभी तो
संबित नहीं
कहाँ
करुणा की बात थी।
नहीं नहीं, ये गलत गलत
थी ये करुणा?
आचार्य आचार्य जी, आचार्य जी,
गलत गलत,
वो क्षमा दया का क्या हो
नहीं नहीं, ये
आचार्य जी, ये
गया रे
असली चेहरा है।
तो
भगवान?
शस्त्र आ गया, शस्त्र हाथ में आ गया,
हे नारायण,
नहीं, मैं संबित,
वो शस्त्र आ गया,
हे नारायण,
आपको मेरे संरक्षण करना
अब वो शस्त्र आ गया,
दया
हाँ
पड़ेगा, ये गलत है।
कृपा क्षमा
बिल्कुल आपको माइक है, बोलिए बोलिए बोलिए
आप कह
सबका क्या हो
बोलिए बोलिए।
रहे थे
गया,
देखिए, ये
शस्त्र लो, शस्त्र
क्या हो गया?
देखिए,
लो, शास्त्र हटाओ, शस्त्र लो, अब जवाब दो,
ओ वाह, क्षमा
देखिए, ये असली चेहरा,
आप जवाब दो, आप जवाब दो,
दया कृपा
ये असली चेहरा है इनका, ये असली चेहरा है।
आप जवाब दो, आप जवाब दो, Amish Devgan आप जवाब दो।
एक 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 सेकंड, एक सेकंड, एक, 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 आप, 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 आपका माइक, आपका माइक।
नहीं नहीं नहीं, और छोड़ो ना माइक के भाड़ में, जवाब दो,
ये ये क्या तरीका है
अरे ये क्या ऐसे कैसे
पात्रा जवाब दो,
अमीश जी?
हमारे लिए तो ये ये क्या तरीका है?
ये तरीका नहीं है, ये तरीका
संबित पात्रा जवाब दो यार।
अच्छा ठीक है, एक एक
नहीं है,
Amish Devgan आप
सेकंड, एक,
ये तरीका
पार्शियलिटी कर रहे हैं,
अरे बिल्कुल कोई पार्शियलिटी नहीं हो रही।
नहीं है, ये
जवाब दिलवाओ, उसके
एक सेकंड, एक सेकंड,
तरीका नहीं है, ये
बाद जाना उधर, नहीं
देखिए आप
तरीका नहीं है,
नहीं, उसके बाद जाना।
आप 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 पहले वो तीस
ये तरीका नहीं
नहीं
सेकंड बोल रहे, फिर
है,
नहीं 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 नहीं,
मैं उनके पास जा रहा हूं।
ये तरीका नहीं
मेरा
मैं नहीं सुनूंगा ना, मैं
है,
निवेदन मानिए, मेरा ही निवेदन मानिए।
नहीं, मैं नहीं, नहीं, छोड़ो, नमस्ते जय हिंद जय भारत।
बोलिए आप, बोलिए आप, बोलिए।
नहीं अरे आचार्य जी रुकिए रुकिए, अरे अरे राहुल,
अच्छा अच्छा आचार्य, आचार्य जी ऐसे ऐसे,
ये क्या तरीका है? ये असहिष्णुता देखिए इनकी,
अरे आचार्य जी,
ये माइक तोड़कर चले जाएंगे, ये असहिष्णुता है इनकी।
अरे आचार्य जी आ जाइए, ये सब लाइव जाएगा।
अमीश जी नहीं नहीं, ये ये असली चेहरा है Congress का, और ये असली चेहरा है Congress की सहिष्णुता का। एक मुसलमान जो उनके आधार पर नहीं बोलता, वो उसको बोलने नहीं देना चाहते। आपने देखा करुणा, हिंदुत्व करुणा है, हिंदुत्व शांति है, हिंदुत्व क्षमा है, और ये असली चेहरा आज आ गया, माइक फेंका है इन्होंने। मैं सवाल पूछना चाहता हूँ, एक सवाल सिर्फ इतना करना चाहता हूं, तुष्टिकरण की कौन सी एक प्रमाण है? तो ये नमाज रूम वाला जो अमीश जी आपने उठाया, मैं पूछना चाहता हूं, अगर यही चीज भारतीय जनता पार्टी की सरकार मंदिर बनवा देती या कुंभ मेला आयोजन के ऊपर ये सवाल उठाते हैं या प्रधानमंत्री भूमि पूजन पर जाते हैं, तो वो कॉम्युनल और नमाज रूम सेकुलर।
जी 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 जी, ठीक है ठीक है, सब में सब जी
मैं उनका जवाब दे दूं, नहीं तो फिर ऑन रिकॉर्ड जवाब जाना चाहिए। बहुत शांतिप्रिय तरीके से नंबर एक उन्होंने सवाल पूछा कि Congress के समय ऐसी कोई एक नीति या घटना बताइए जिसमें तुष्टिकरण की पराकाष्ठा दिखती हो। शाहबानो से शायरा बानो तक का सफर इस हिंदुस्तान ने देखा है। एक अधेड़ उम्र की महिला को पिछहत्तर रुपए प्रति माह देने के लिए जिस प्रकार से राजीव गांधी की सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को उल्टा दिया था, उससे बड़ा तुष्टिकरण पूरे विश्व में कहीं नहीं रहा। और नरेंद्र मोदी जी ने शायरा बानो को ट्रिपल तलाक हटा करके जिस प्रकार का न्याय दिया वो जस्टिस फॉर ऑल है।
जी जी जी,
दूसरी बात, इन्होंने कहा पाकिस्तान, इन्होंने कहा पाकिस्तान का तुष्टिकरण, खत्म ही कर रहा हूं समय, Congress भी खत्म हो गई है वैसे, मैं समय खत्म कर रहा हूं।
समय खत्म हो रहा है जी।
पाकिस्तान में जाकर इनके सबसे बड़े नेता मणिशंकर अय्यर कहते हैं मोदी की सरकार को हटाना होगा, इससे बड़ा तुष्टिकरण। अरे दूसरे कंट्री में जाके गिड़गिड़ा रहे हो कि हमारे को मोदी की सरकार हटाने मदद करो, और ये नमाज कक्ष खोलना चाहते हैं और यहाँ माइक मार के चले गए हैं।
जी जी जी।
कमाल की बात है, ये इतनी क्षमा, दया, करुणा, महापुरुष, क्या हुआ, क्या हुआ?
जी जी फिलहाल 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 इस कार्यक्रम में क्योंकि समय खत्म हो गया, मैं माफी चाहता हूं, माजरत चाहता हूं आप सबसे, फिलहाल समय खत्म हो गया है। फिलहाल इस कार्यक्रम में इतना ही। आप देखते रहिए News18। नमस्कार।